नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है uttarakhand gk MCQs topic wise हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, यानी कि इस सीरीज में हम पूरे उत्तराखंड जीके को एमसीक्यू के रूप में कवर कर रहे हैं और वो भी टॉपिक वाइज। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे कवर करने वाले हैं। इस टॉपिक से हर एग्जाम में कम से कम एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है। आपसे पूछा जाता है कौन सा बांध किस नदी पर है, किस जनपद में स्थित है और उससे जुड़े हुए अगर कोई एक्स्ट्रा फैक्ट है तो उनको क्वेश्चन बनाकर आयोग आपसे प्रश्न पूछता है। आज के वीडियो में हम उत्तराखंड की जितनी भी इंपॉर्टेंट जल विद्युत परियोजना हैं, जितने भी बांध हैं, वो किस जनपद में हैं, उनसे जुड़े हुए क्या तथ्य हैं, उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे और इसके बाद आपका यहां से एक भी क्वेश्चन कभी भी नहीं छूटेगा। आज के वीडियो में जैसा हम अभी तक इस सीरीज में करते आए हैं, पहले एमसीक्यू के रूप में सभी क्वेश्चन को कवर करेंगे, उसके बाद एक नया सेगमेंट हम इस वीडियो में करेंगे जिसमें मैं आपको जो इंपॉर्टेंट बांध हैं, उनके जनपद और उनकी नदियां, उनकी एक क्विक लिस्ट को हम यहां पे कवर करेंगे, जिससे आपका ये पूरा टॉपिक इसी वीडियो में खत्म हो जाए और आपको दोबारा कहीं और से इसे पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के एंड पे अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर आपने अभी तक इस सीरीज की जो प्रीवियस वीडियो हैं उनको नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करेंगे। आज का हमारा पहला प्रश्न है, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? देखिए, उत्तराखंड का और भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। इसकी ऊंचाई कितनी है? 260.5 मीटर। यह आपको याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है टिहरी बांध की ऊंचाई। ठीक है, किस नदी पर यह बना हुआ है? तो यह भागीरथी और भिलंगना नदी पर बना हुआ है। ऑप्शन में ज्यादातर आपको एक ही नदी का नाम मिलता है, भागीरथी। लेकिन अगर कभी ऑप्शन में भागीरथी और भागीरथी और भिलंगना ऐसे ऑप्शन आ जाएं तो आप दोनों को चूज करेंगे, भागीरथी और भिलंगना वाले ऑप्शन को। ठीक है, एक और फैक्ट आपको यहां पर अपना डाउट जो है उसे क्लियर करते हुए चलना है। देखिए, पहले जो ये टिहरी बांध था ये एशिया का नंबर वन यानी कि सबसे ऊंचा बांध था और विश्व का चौथा सबसे ऊंचा बांध था। ठीक है, पहले। अब क्या है, अब ये एशिया में आठवें नंबर पर है और विश्व में बारहवें नंबर पर है। ये आपको नया डाटा भी याद रखना है, आपसे पूछा जाता है। अब एशिया का और विश्व का सबसे ऊंचा बांध चाइना का है जिसका नाम है जिनपिंग आई बांध। इसकी ऊंचाई 305 मीटर है और ये दुनिया का और एशिया का सबसे ऊंचा बांध है। टिहरी बांध का एशिया में जो स्थान है वो आठवां है, विश्व में जो स्थान है वो बारहवां है। ठीक है, यहां पर आप ये लिस्ट देख सकते हैं। यहां पे जो टिहरी बांध है ये बारहवें नंबर का सबसे ऊंचा बांध है। अगर हम बात करें जो उत्तराखंड के अन्य बांध हैं, सबसे ऊंचा तो हमने टिहरी बांध को देख लिया 260.5।
इसके बाद कौन है? दूसरे पे आता है किसौ बांध। किसौ बांध जो कि टोंस नदी पर बना है, इसकी ऊंचाई दो सौ तिरपन मीटर है, ठीक है। फिर आता है यमुना नदी पर बना हुआ लखवाड़ बांध, जिसकी ऊंचाई है दो सौ चार मीटर, ठीक है। फिर आता है कोसी नदी पर बना हुआ कोठार बांध, जिसकी ऊंचाई एक सौ पचपन मीटर है। और फिर आता है पश्चिमी रामगंगा पर बना हुआ कालागढ़ बांध, जो कि एक सौ छब्बीस मीटर ऊंचा है। ये जो उत्तराखंड के मैंने आपको बांधों की हाइट बताई, इनको आप लिखते हुए जरूर चलें। आपसे कभी भी रैंडमली क्वेश्चन बन सकता है कि आप हाइट बताइए या फिर आपको मैच करने के लिए आ सकता है। चलिए नेक्स्ट है हमारा टिहरी बांध किस नदी पर स्थित है। अभी हमने देखा टिहरी बांध भागीरथी नदी पर बना हुआ है। टिहरी बांध का स्थानीय नाम क्या है? देखिए स्थानीय नाम पूछा जा रहा है तो टिहरी बांध का स्थानीय नाम है सुमन सागर, ठीक है। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। बेसिकली जो टिहरी डैम के वजह से जो वहां पर जलाशय बना है उसे कहा जाता है सुमन सागर स्थानीय तौर पर, ठीक है। ऑफिशियल नाम की अगर हम बात करें तो इस जलाशय का जो ऑफिशियल नाम है वो है स्वामी रामतीर्थ सागर। दोनों याद रखने हैं, स्थानीय क्या है और ऑफिशियल आधिकारिक नाम क्या है, स्वामी रामतीर्थ, और स्थानीय क्या है, सुमन सागर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा टिहरी बांध निर्माण किस वर्ष प्रारंभ हुआ था। देखिए टिहरी बांध बनाने की जो शुरुआत होती है ये उन्नीस सौ अठहत्तर में शुरू हो गई थी। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि टिहरी बांध बनना कब से शुरू हुआ, नाइनटीन सेवेंटी एट से। इसके लिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष याद रखने हैं। हाँ, जहां पर भी इसका, अ, जो क्वेश्चन आता है मैं आपको सारी चीजें वहीं पर रिकॉल करा देता हूं ताकि आपका साथ-साथ में रिवीजन भी चलता रहे, एक ही क्वेश्चन से आपके सारे क्वेश्चन कवर होते रहें। देखिए टिहरी बांध को योजना आयोग ने मंजूरी कब दी थी, आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ बहत्तर। काम शुरू हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर से, ठीक है, और उन्नीस सौ छियासी में इसको लेकर रूस के साथ समझौता होता है, जिसकी वजह से ये जो टिहरी बांध परियोजना थी छह सौ मेगावाट की परियोजना चौबीस सौ मेगावाट की परियोजना हो जाती है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। शुरुआत में कितने मेगावाट की परियोजना थी, केवल 600 मेगावाट की। नेक्स्ट है हमारा निम्न में से किसे, किस परियोजना को राष्ट्र का गांव की संज्ञा दी गई है? तो राष्ट्र का गांव कहा जाता है टिहरी परियोजना को। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। आज के वीडियो में आपको उत्तराखंड में जो टिहरी बांध परियोजना है और जो अदर इंपॉर्टेंट जल विद्युत परियोजनाएं हैं वो सभी आपको यहां पर देखने को मिलेंगे और आपको सभी के बांध, सभी की आपकी नदियां, सभी के जनपद आपको यहां पर मिलेंगे। बस आपको अगर वीडियो पसंद आ रही हो, वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलना है और अपने दोस्तों से शेयर करते हुए। चलिए नेक्स्ट है, टिहरी बांध का डिजाइन किसने तैयार किया था? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। टिहरी बांध का जो डिजाइन था इसे प्रोफेसर जेम्स ब्रून के द्वारा तैयार किया गया था, ऑप्शन सी।
निम्न में से कौन सा बांध भूकंप अधिकेंद्रीय क्षेत्र महान टियर फास्ट पर स्थित है? ये बांध है आपका टिहरी बांध, ठीक है। कौन से क्षेत्र पर है? महान टीयर फास्ट पर ये स्थित है। और अगर पूछेगा कौन से भूकंप जोन में आता है तो जोन फाइव में आता है। उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो उत्तराखंड राज्य की वर्तमान में जो सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है वो है टिहरी परियोजना। कितने मेगावाट की है? 2400 मेगावाट की परियोजना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्रस्तावित की बात करें, जो चंपावत में बनेगी पंचेश्वर बांध परियोजना वो 5040 मेगावाट की है, लेकिन अभी बनी नहीं है, वो प्रस्तावित है। तो वर्तमान में उत्तराखंड की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन है? टिहरी परियोजना, ठीक है। टिहरी बांध परियोजना का वास्तविक नाम क्या है? वास्तविक नाम यानी कि आधिकारिक नाम क्या है, ऑफिशियल नाम क्या है? तो ये है स्वामी रामतीर्थ सागर, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया, ठीक है। जो ये जलाशय है जिसके बारे में मैंने आपको ऊपर बताया था, इस जलाशय का जो पूरा क्षेत्रफल है, टिहरी बांध से जो वहां पर आर्टिफिशियल झील बनी है और उसका जो ये क्षेत्रफल है पूरा का पूरा कितना है, पेपर में पूछा जाता है बयालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। यानी कि टिहरी बांध से जो वहां पर जलाशय बना है उसी जलाशय का स्थानीय नाम सुमन सागर है, आधिकारिक नाम स्वामी रामतीर्थ सागर है। इसका जो पूरा क्षेत्रफल है ये बयालीस वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा टिहरी जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों पर बनाई गई है? अब ये जो परियोजना है टिहरी बांध जल विद्युत परियोजना, आप जानते हैं भागीरथी और भिलंगना नदियों के ऊपर बनी हुई है। टिहरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई थी? टीएचडीसी की बात कर रहा है, टीएचडीसी की स्थापना 1988 में होती है। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर यहां पर होगा। देखिए 1978 में जब टिहरी बांध का काम शुरू होता है, उत्तर, उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग उसको शुरू करता है, लेकिन काम की गति काफी धीरे होती है। तो 1988 में केंद्र सरकार टिहरी बांध के निर्माण को अपने हाथों में ले लेती है और 1988 में ही टीएचडीसी का गठन कर देता है 12 जुलाई 1988 को, ठीक है। और फरवरी 1989 में ये जो टीएचडीसी था इसे टिहरी बांध का काम दे दिया जाता है। दोनों याद रखना है, स्थापना आपको डेट सहित याद रखनी है, 12 जुलाई 1988। टिहरी बांध से निकलने वाली सुरंगों की कुल लंबाई कितनी है? देखिए टिहरी बांध और जो वहां पर बना जलाशय है इससे चार यहां पर सुरंग निकाली गई हैं, जिनकी अगर हम मीटर में बात करें उनका डायमीटर कितना है तो 11 मीटर की वो सुरंगें हैं, ठीक है। डायमीटर उनका जो व्यास है, इनकी कुल लंबाई 6.3 किलोमीटर है, ऑप्शन सी।
वर्ष 1972 में योजना आयोग द्वारा मंजूरी दिए जाने के समय टिहरी बांध परियोजना की अनुमानित विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी थी? सही आंसर है 600 मेगावाट की। वही क्वेश्चन है और ये पेपर में पूछा गया है कि जब 1972 में योजना आयोग ने टिहरी परियोजना को मंजूरी दी तो ये कितने मेगावाट की थी? तो ये 600 मेगावाट की थी, ठीक है। 1986 में रशिया के साथ समझौता होता है और तब ये 2400 मेगावाट की बनती है। वर्ष 1986 में राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव ने भारत आगमन के दौरान टिहरी बांध निर्माण हेतु केंद्र सरकार के साथ समझौता किया। ये किस देश से संबंधित थे? तो मिखाइल गोर्बाचेव कहाँ का था? ये रशिया के उस समय राष्ट्रपति थे, यानी कि उस समय का जो सोवियत संघ था, वर्तमान का जो रशिया है, ठीक है, इसके राष्ट्रपति थे। और ये समझौता कब हुआ था? 1986 में। टिहरी बांध परियोजना से बिजली उत्पादन कब हुआ था, कब शुरू हुआ था? तो टिहरी बांध परियोजना का जो पहला चरण था, इससे बिजली उत्पादन 2006 में शुरू हो गया था, ठीक है। एग्जैक्ट डेट आपको याद रखनी है 30 जुलाई 2006 से, ठीक है। 1000 मेगावाट की यहां पर योजना शुरू हो गई थी। टिहरी परियोजना का 1000 मेगावाट का पहला चरण कब चालू किया गया था? वही आंसर है 2006 में 30 जुलाई को। टिहरी बांध परियोजना के दूसरे चरण में कितने मेगावाट की जल विद्युत परियोजनाओं को कार्य पूरा किया गया है? तो पहले चरण में 1000, दूसरे चरण में भी 1000 और तीसरा चरण जो था वो 400 मेगावाट का था, ठीक है। तो दूसरे में भी कितना है? 1000 मेगावाट। टोटल कितना हो गया? 2400 मेगावाट। ये जो ऊपर आपके 2000 हैं, ये तो सिंपल है, आपको उनको अलग से याद नहीं करना, टिहरी बांध परियोजना के साथ हैं। ये जो 400 मेगावाट का अलग सा यहाँ पर जोड़ा गया है, ये आपका जो टिहरी में एक बांध है कोटेश्वर बांध, ठीक है, तो उसी को इसके साथ जोड़ा गया है। तो कोटेश्वर बांध भागीरथी पर है, टिहरी पर है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। टिहरी परियोजना का तीसरा चरण है। टिहरी जल विद्युत परियोजना से कितने मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है? इससे होता है 2400 मेगावाट का, ऑप्शन डी। इसकी क्षमता कितनी है? 2400 मेगावाट। टिहरी से संबंधित निम्न कथनों में से एक सही नहीं है, वो कौन सा कथन है आपने बताना है। तो कथनों को पढ़ना शुरू करेंगे। पहला स्टेटमेंट है टिहरी राज्य भारतीय गणतंत्र में वर्ष उन्नीस सौ उनपचास में सम्मिलित हुआ, बिल्कुल सही है। हम जानते हैं 1 अगस्त 1949 को टिहरी भारत में शामिल हुआ था, ठीक है, टिहरी रियासत। टिहरी बांध प्रोजेक्ट 1972 में प्रस्तावित किया गया, ये भी बिल्कुल सही है, 1972 में ही आया, 1972 में इसको योजना आयोग ने मंजूरी दी, 1978 से इसमें काम शुरू हुआ।
टिहरी बांध ने भागीरथी नदी को निगल लिया था, ये भी बिल्कुल सही है। टिहरी बांध भागीरथी के ऊपर ही बना है, जो भागीरथी और भिलंगना है उनके संगम पर बना है, लेकिन अब वो जो संगम होता है भागीरथी और भिलंगना का, वो बांध के नीचे ही होता है। ठीक है, चौथा है, विलय के बाद उस क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में बना दिया गया था, तो ये गलत है। 1949 में 1 अगस्त के दिन जब टिहरी रियासत का विलय भारत में किया गया तो इसे मंडल नहीं बनाया था, इसे जिला बनाया था। ठीक है, यूपी का उस समय इसे 50वां जिला बनाया था और यूपी में शामिल कर दिया था। नेक्स्ट है, उत्तराखंड की किस परियोजना को राष्ट्र का गांव कहा जाता है? तो वही क्वेश्चन जो हमने ऊपर देखा, टिहरी बांध परियोजना। ठीक है, जो टिहरी परियोजना है इसमें हिस्सेदार कौन-कौन से राज्य हैं, क्वेश्चन बन सकता है। तो इसके तीन हिस्सेदार हैं, एक है यूपी, एक है हमारा उत्तराखंड और एक है हमारी दिल्ली। ठीक है, तो टिहरी बांध परियोजना के हिस्सेदार कितने हैं? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली। इस बांध से दिल्ली को कितना पीने का पानी मिलता है? 300 क्यूसेक पीने का पानी मिलता है। यूपी को कितना पानी मिलता है? यहां से 200 क्यूसेक पानी मिलता है। उत्तराखंड को यहां से 12% बिजली रॉयल्टी के रूप में मुफ्त मिलती है। यह क्वेश्चन भी बनता है कि उत्तराखंड को रॉयल्टी के रूप में कितने प्रतिशत बिजली फ्री में मिलती है? 12%। चाहे वो कोई भी बांध हो, अगर उसे केंद्र सरकार ने लगाया है, अगर किसी दूसरे राज्य ने लगाया है, तो वो उत्तराखंड को 12% बिजली फ्री में देगा। ठीक है, तो ये आपको नंबर याद रखने हैं, पूछे जाते हैं। उत्तराखंड का टिहरी शहर पूर्ण रूप से जलमग्न कब हुआ था? तो उत्तराखंड का जो ये टिहरी शहर था, पुराना टिहरी जो बांध में डूब गया था, ये डूबा आपका 29 अक्टूबर 2005 में। ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बांध विरोधी समिति का गठन कब हुआ था? तो टिहरी बांध जब बन रहा था तो इसको लेकर इसका विरोध भी हुआ और इसी के विरोध के लिए एक बांध विरोधी समिति का गठन किया गया था। कब किया गया? बहुत आसान है इसको याद रखना। जब टिहरी बांध का काम शुरू हुआ, कब हुआ शुरू? 1978। बस उसी साल टिहरी बांध के लिए बांध विरोधी समिति का गठन भी हो गया था। ठीक है, ये आपको याद रखना है, 1978। वर्ष 1978 में बांध टिहरी में बांध विरोधी समिति का गठन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये जो बांध विरोधी समिति बनी, कहां पर बनी? मोस्ट इंपॉर्टेंट, टिहरी में ही बनी, क्योंकि वहीं पर बांध बनना था। ठीक है, कब बनी? 1978 में। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे या किसके नेतृत्व में यह समिति बनी? ये बनी थी विद्यासागर नौटियाल के नेतृत्व में। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर यहां पर होगा। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाएगा, देखिए विद्यासागर नौटियाल से तो आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है, अगर आपसे पूछा जाए कि टिहरी बांध के विरोध में सर्वप्रथम आवाज किसने उठाई थी, तो आप बताएंगे राजमाता कमलेंदुमती शाह ने। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि सुंदरलाल बहुगुणा ने किस वर्ष धरना देकर टिहरी बांध का काम छिहत्तर दिनों तक रुकवाए रखा था, तो वो किया था इन्होंने 1991 में। ये भी याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है कितने दिनों तक रुकवाया, कब रुकवाया, किसने रुकवाया, सुंदरलाल बहुगुणा ने। और अगर आपसे पूछा जाए कि टिहरी बांध के विरोध में 1979 में सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी, वो याचिका किसने डाली थी, तब आंसर होगा वीरेंद्र, इसको सकलानी कर देना, ठीक है, वीरेंद्र सकलानी ने डाली थी, ठीक है। तो चारों व्यक्तियों से आपसे प्रश्न बनते हैं, चारों को मैंने आपको यहां पर क्लियर कराया। नेक्स्ट है हमारा धारचूला पन बिजली परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है। जो ये धारचूला पन बिजली परियोजना है, इसे हम धौलीगंगा परियोजना के नाम से भी जानते हैं, तो कंफ्यूज मत कर जाना, ठीक है। किस नदी पर होगी? धौलीगंगा नदी पर। जनपद पूछेगा तो ये आपके पिथौरागढ़ जनपद पर स्थित है। कौन सी नदी पर है? धौलीगंगा। धौलीगंगा में भी अगर आपसे पूछा जाए कि पश्चिमी है कि पूर्वी, तो आप बताएंगे ये पूर्वी धौलीगंगा है, ठीक है। धारचूला पन बिजली परियोजना कब शुरू हुई थी? तो ये कब शुरू की गई? ये जो परियोजना है धारचूला पन बिजली परियोजना, जिसे धौलीगंगा परियोजना भी कहते हैं, ये टोटल 280 मेगावाट की परियोजना है। कई बार पूछ लेता है, ठीक है। ये शुरू की गई थी 2005 में, ऑप्शन सी। भारत के किस जल विद्युत परियोजना में सर्वप्रथम कट ऑफ वॉल तकनीक का प्रयोग किया गया था? तो सबसे पहले कट ऑफ तकनीक का जो इस्तेमाल किया गया वो धारचूला पन बिजली परियोजना में ही किया गया। फिर से कहूंगा, वही धौलीगंगा परियोजना जो कि पिथौरागढ़ में है, पूर्वी धौलीगंगा पर, ठीक है। कुमाऊं क्षेत्र में भूमिगत पावर हाउस एवं सुरंग वाली पहली परियोजना कौन सी है? तो इसका आंसर भी वही है, पहली परियोजना जो भूमिगत पावर हाउस और सुरंग वाली है, धारचूला पन बिजली परियोजना। मनेरी भाली परियोजना किस नदी पर निर्मित है? देखिए मनेरी भाली परियोजना इंपॉर्टेंट है, ये आपके उत्तरकाशी में है, जनपद भी पूछा जाता है, उत्तरकाशी में है और आपके भागीरथी नदी पर ये बनी हुई है। 90 मेगावाट की मनेरी भाली परियोजना फेज वन किस वर्ष से राज्य में कार्यरत है? तो जो ये मनेरी भाली परियोजना वन है, ठीक है, इसकी दो परियोजना, एक वन और टू, जो वन वाली है 90 मेगावाट की है और ये राज्य में उन्नीस सौ तिरासी से कार्यरत है। किस नदी पर है? भागीरथी। किस जनपद में है? उत्तरकाशी। मनेरी भाली परियोजना टू के अंतर्गत धरासू पावर स्टेशन को कब प्रारंभ किया गया था? तो इसे शुरू किया गया था वर्ष 2008 में। हमने वन वाली तो पढ़ ली, ठीक है, और वो 90 मेगावाट के उन्नीस सौ तिरासी से काम कर रही है। सेकंड वाले की अगर हम बात करें तो ये जो मनेरी भाली परियोजना टू है, इसका काम शुरू हुआ था 1976 में। इसने बनना कब शुरू किया? 1976। लेकिन 1990 में इसका काम बंद हो गया। किसकी वजह से? पैसों की कमी की वजह से, ठीक है।
उसके बाद 2002-3 में इसका काम दोबारा से शुरू हुआ। ये जो मनेरी भाली परियोजना फेज टू था, इसका काम दोबारा 2002-3 में शुरू हुआ। 2008 में इसका काम यानी कि यहाँ से उत्पादन शुरू हो गया। तो ये आपको याद रखना है कहाँ पर, धरासू पावर स्टेशन, ठीक है। तो कब इसे शुरू किया गया यानी कि चालू किया गया, यहाँ से उत्पादन शुरू हुआ 2008 से पूछा जा सकता है। या फिर आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि धरासू पावर स्टेशन आपके किस परियोजना के तहत बनाया गया, तो यह है मनेरी भाली परियोजना टू के तहत उत्तरकाशी में है। मनेरी भाली परियोजना टू की विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? तो कितनी है ये आपकी 304 मेगावाट की। जो हमने ऊपर पढ़ा धरासू पावर स्टेशन, ठीक है, यानी कि उसकी उत्पादन क्षमता कितनी है, 304 मेगावाट। धौलीगंगा परियोजना किस जिले में स्थित है? ऊपर हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं, पिथौरागढ़ में स्थित है। कोटेश्वर बांध किस नदी पर बना है? तो ऊपर मैंने आपको इसके बारे में बताया, कोटेश्वर बांध आपका भागीरथी नदी पर बना हुआ है, टिहरी गढ़वाल में ये स्थित है। 2011 से इसका पहला चरण शुरू कर दिया गया था और कितने मेगावाट की थी मैंने आपको बताया था 400 मेगावाट की। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कोटेश्वर बांध आपसे पूछा जाता है जनपद और नदी, तो जनपद टिहरी, नदी भागीरथी। विष्णुगाड़ पीपलकोटी जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस नदी पर विकसित की गई है? तो विष्णुगाड़ पीपलकोटी जल विद्युत परियोजना आपके अलकनंदा नदी पर है और जनपद अगर पूछा जाएगा तो ये आपके चमोली जनपद में स्थित है। उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस कौन सा है? तो उत्तराखंड का पहला पावर हाउस या पावर प्लांट जो था ये था गलौगी जल विद्युत परियोजना, ठीक है। ना सिर्फ उत्तराखंड का बल्कि उत्तर भारत का भी ये पहला आपका विद्युत प्लांट है, ठीक है। भारत का ये दूसरा है, पहला मैसूर में स्थापित किया गया था और भारत का दूसरा और उत्तर भारत का पहला, उत्तराखंड का पहला गलौगी जल विद्युत परियोजना। 1906-1907 में इसकी स्थापना होती है। मसूरी में जो भट्टा फॉल है उसके ऊपर ये बना हुआ है, ठीक है। गलौगी जल विद्युत परियोजना की स्थापना कहाँ की गई है? तो इसकी स्थापना आपके मसूरी में की गई है, भट्टा फॉल पे, ठीक है। यहाँ से आपसे पूछा जाता है कि इसने या जो ये गलौगी जल विद्युत परियोजना है इससे विद्युत उत्पादन कब से शुरू किया गया, तो आपको इसके दो वर्ष याद रखने हैं, 1909 और 1912, ठीक है। तो 1909 इसका ज्यादा आंसर माना जाता है, पहला रेफरेंस आप इसी को दें, अदरवाइज दोनों आपको याद रखने हैं। उत्तराखंड के किस जनपद में इचारी बांध स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही आपको रैंडमली कोई भी बांध और नदी और जनपद पूछ लिया जाता है। इचारी बांध आपका देहरादून में स्थित है। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। किस नदी पर है? इचारी बांध आपका टोंस नदी पर है, ठीक है। तो टोंस नदी पर है और देहरादून में है।
जो आपके और इंपॉर्टेंट बांध हैं जो टोंस नदी पर बने हुए हैं, जैसे कि एक बांध है जिसका नाम है किसौ बांध, ठीक है, ये भी आपका टोंस नदी पर है, देहरादून में है। एक है छिबरो बांध, ये भी देहरादून में है, टोंस नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। आपको ये दोनों याद रखने हैं, खासतौर पे ये तीनों, इचारी, किसौ और छिबरो। लखवाड़ बांध किस नदी पर बना है? लखवाड़ बांध ये भी आपके देहरादून में है और ये आपका यमुना नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। इनमें कंफ्यूजन हो जाता है, जो आपके टोंस और यमुना है इन पर काफी सारे बांध बने हुए हैं देहरादून में, इनको लेके कंफ्यूजन हो जाता है। तो आपको ऊपर वाले याद रखने हैं, आपका इचारी बांध, छिबरो बांध, किसौ बांध, ये यमुना में है, टोंस नदी पर है देहरादून में। और आपका लखवाड़ बांध, लखवाड़ के अलावा एक है आपका खोदरी परियोजना, ये भी यमुना पर है देहरादून में। एक है आपकी ढालीपुर परियोजना, ठीक है, एक है आपकी ढकरानी परियोजना, ये भी यमुना पर है देहरादून में। एक है आपकी कुल्हाल परियोजना, ठीक है, कुल्हाल परियोजना भी देहरादून में है यमुना पर। और एक है आपकी ब्यासी जल परियोजना, जल विद्युत परियोजना, ये पेपर में पूछी गई है हाल ही में, ये भी यमुना नदी पर है आपके देहरादून में। पंचेश्वर बांध परियोजना किन देशों की संयुक्त परियोजना है? तो पंचेश्वर बांध उत्तराखंड की प्रस्तावित परियोजना है, सबसे बड़ी परियोजना है 5040 मेगावाट की, और ये भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इसको लेकर भारत और नेपाल के बीच समझौता कब हुआ था? 1996 में। ये भी पूछा जाता है क्योंकि ये काली नदी पर बनेगा, काली नदी को नेपाल में शारदा नदी कहते हैं, तो इस नदी को, इस बांध के बारे में पूछा जाता है इस संधि को लेकर के कि भारत और नेपाल के बीच पंचेश्वर बांध को लेकर महाकाली संधि कब हुई थी? आप बताएंगे 1996 में। पंचेश्वर बांध किस नदी पर निर्माणाधीन है? तो पंचेश्वर बांध आपका काली नदी पर बनेगा। निम्न में से कौन सा राज्य, कौन से राज्य किशाऊ बांध परियोजना से लाभान्वित होंगे? जो किशाऊ बांध है ये आपका टोंस नदी पर है, हमने ऊपर देखा देहरादून में है, और इससे आपके उत्तराखंड और हिमाचल यानी कि इन दोनों की ये संयुक्त परियोजना है। किसाऊ बांध उत्तराखंड के किस जनपद में है? तो ये आपके देहरादून जनपद में स्थित है। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। किस नदी पर है? टोंस नदी पर। किशाऊ बांध किस नदी पर है? अभी हमने देखा टोंस नदी पर है। निम्न में से यमुना नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? तो इनमें से कौन सा बांध है जो यमुना नदी के ऊपर बना हुआ है, आपने बताना है। राइट आंसर है सूर्यधार या सूर्यधार, ठीक है, ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। कोठार बांध की बात करें तो ये कोसी नदी पर बना है, यमुना पे नहीं है। कालागढ़ की बात करें ये रामगंगा के ऊपर बना है। किशाऊ बांध की बात करें ये टोंस नदी पर बना है, ठीक है। तो इन सारी नदियां भी याद रखनी है, केवल जो ये सूर्यधार है ये किस पर है? यमुना पर। उतियासु बांध परियोजना का निर्माण किस जनपद में किया गया है? उतियासु बांध परियोजना ये आपके पौड़ी गढ़वाल में है और अलकनंदा नदी के ऊपर बनी हुई है, ठीक है। उतियासु लघु जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी है? अभी हमने देखा आपकी अलकनंदा पर बनी हुई है।
रामगंगा बांध को किस नाम से भी जाना जाता है? तो रामगंगा बांध आपका पौड़ी में है, पौड़ी गढ़वाल में है, पश्चिमी रामगंगा के ऊपर बना हुआ है और इसे कालागढ़ बांध के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा, इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाता है। रामगंगा बांध, कौन सी वाली रामगंगा? पश्चिमी, ठीक है, और इसी को हम कालागढ़ बांध के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है हमारा फाटा व्यूंग परियोजना का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? जो ये फाटा व्यूंग परियोजना है इसका निर्माण आईपीपीएस के द्वारा किया गया है। उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है कि आपसे ये पूछा जाए किसने इसका निर्माण किया। यहाँ पर याद करने वाली बात यह है कि फाटा व्यूंग परियोजना कौन से जनपद में और किस नदी पर है। ये आपके रुद्रप्रयाग में है और मंदाकिनी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। ये बस आपको ये दो बातें याद रखनी है। कोठार बांध किस नदी पर बना है? देखिए कोठार बांध अभी हमने ऊपर देखा, ये कोसी नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। राज्य का सर्वाधिक जल संग्रहण क्षमता वाला बांध आपका कोठार बांध है, कोसी नदी पर बना है, अल्मोड़ा जनपद में ये स्थित है, ठीक है। नानक सागर उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? नानक सागर बांध उत्तराखंड में आपका उधम सिंह नगर में स्थित है। जोशियारा से धरासू तक विद्युत परियोजना हेतु जल ले जाने के लिए निर्मित 16 किलोमीटर लंबी भूमिगत सुरंग किस नदी पर बनी है? तो ये बनी है भागीरथी नदी पर। जल विद्युत ऊर्जा उत्पादन के अंतर्गत उत्तराखंड में कितनी मेगावाट क्षमता की मिनी या माइक्रो हाइड्रिल परियोजना की स्थापना की गई है? तो ये की गई है 2 मेगावाट तक की, ठीक है, ऑप्शन ए। निम्न में से गलत युग्म का आपने चयन करना है, इनमें से कौन सा आपका गलत है? तो करते हैं इनको कवर। देखिए टिहरी बांध आपका भागीरथी और भिलंगना पर बना है, बिल्कुल सही है। किशों बांध, इसको किशों बांध करना, ठीक है। किशों बांध टोंस नदी पर बना है, ये भी बिल्कुल सही है। कोटेश्वर बांध सरयू नदी पर बना है, ये बिल्कुल गलत है। कोटेश्वर बांध टिहरी में है और भागीरथी नदी पर बना है, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। लखवाड़ बांध आपका यमुना पर है, बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? फिर से पहचानना है गलत कौन सा इनमें से। तो देखिए डायरेक्ट ऑप्शन बी पर आएंगे। विष्णुप्रयाग परियोजना ये रुद्रप्रयाग में नहीं है, ये चमोली पर स्थित है, ठीक है। तो ये गलत है आपका, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट है, बाकी तीनों आपके सही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? अब आपको सही वाला बताना है, ठीक है। तीन गलत है, एक सही है। एग्जाम में आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि सुमेलित है पूछ रहा है या सुमेलित नहीं पूछ रहा है। तो इनमें से कौन सा सही है देखते ही बता देंगे। उतियासु परियोजना ये पौड़ी में है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर होगा विष्णु प्रयाग परियोजना वर्ष 1980, ये आपस में सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी परियोजना देहरादून जिले से संबंधित नहीं है? तो इनमें से कौन सी परियोजना है जो देहरादून की नहीं है? देखिए, छिबरो परियोजना, खोदरी परियोजना, आपका जो बालीपुर परियोजना है ये भी आपके देहरादून में है। जो मोहम्मदपुर परियोजना है ये हरिद्वार में आती है, ठीक है। और जो रामगंगा परियोजना आप जानते हैं ये पौड़ी में आती है। तो केवल तीन और पांच जो हैं ये देहरादून में नहीं है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर यहां पर होगा। नेक्स्ट है हमारा और आज का अंतिम प्रश्न है, इसके बाद हम लिस्ट को देखेंगे। आपने यहां पर बताना है कौन सा कथन या कौन सा उसका जो कारण है वो सही है। देखिए, कथन दिया है टिहरी बांध परियोजना को राष्ट्र गांव की संज्ञा दी गई है, बिल्कुल सही है, टिहरी बांध को राष्ट्र का गांव कहा जाता है। दूसरा इसका जो स्टेटमेंट दिया है कारण, धारचूला पन बिजली परियोजना में बांध का निर्माण कंक्रीट फेज रॉकफिल डैम तकनीक से किया गया है, ये भी बिल्कुल सही है। तो ए और आर दोनों यहां पर सत्य हैं, ठीक है। अब देखिए, अब हम यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजना हैं, इनको आप नोट करते हुए ज़रूर चलें या फिर आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कुछ समय बाद इनकी पीडीएफ आपको अपलोड हो जाएंगी, लेकिन पीडीएफ से ज़्यादा आपको फ़ायदा नहीं होगा, खासतौर पर एमसीक्यू वाली का, क्योंकि आप देखते हैं इन पे आंसर तो मार्क है नहीं, ठीक है। तो आप इसको कैसे आप इसको कवर कर पाएंगे, तो आप आंसर यहाँ से आप इनको नोट्स करते हुए ज़रूर चले। जो एक्स्ट्रा फैक्ट है वन लाइनर के रूप में, आप सबसे बेस्ट तरीका यही है कि जो क्वेश्चन आपको यहाँ पर एमसीक्यू के रूप में मिलते हैं उनको आप वन लाइनर के रूप में नोट करते हुए चले। जैसे आपने वन लाइनर के रूप में क्वेश्चन बना दिया, उसके नीचे उसका आंसर लिखा और फिर सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपने वहीं पर लिख लिए। तो जब भी आप रिवीजन के लिए जाएंगे, उस कॉपी को खोलेंगे, आप एक प्रश्न को पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए सारे तथ्य आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे। चलिए अब कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजनाओं की बात करेंगे, कौन कौन सी नदी पर है और कौन से जनपद में है। धारचूला पन बिजली परियोजना ऊपर हमने देखा धौलीगंगा पर है, पिथौरागढ़ में है। कोटेश्वर बांध भागीरथी पर है, टिहरी गढ़वाल में। विष्णुप्रयाग जल विद्युत परियोजना ये अलकनंदा पर बनी है, चमोली जनपद में है। खटीमा परियोजना शारदा नदी यानी काली नदी पर है, उधम सिंह नगर में है, ठीक है। चीला परियोजना गंगा नदी पर है, पौड़ी गढ़वाल में, और बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। छिबरो परियोजना टोंस नदी पर है, देहरादून में। ढालीपुर परियोजना ये यमुना के ऊपर है, देहरादून में है। बडियार परियोजना इंपॉर्टेंट है, बडियार परियोजना, ठीक है, ये पूछी जा सकती है, ये भी यमुना पर है, देहरादून में। गौरीकुंड परियोजना ये अलकनंदा नदी पर बनी है, रुद्रप्रयाग में है गौरीकुंड परियोजना। कोटली भेल परियोजना ये गंगा नदी पर है, टिहरी गढ़वाल में। पथरी परियोजना की बात करें तो ये भी आपकी गंगा नदी के ऊपर है, लेकिन ये हरिद्वार में है, ठीक है। ढगरानी परियोजना ये भी आपके देहरादून में है और ये आपके यमुना नदी के ऊपर है, इनको नोट करते हुए जरूर चलें।
लोहारी नागपाला परियोजना भागीरथी नदी पर है उत्तरकाशी में। टनकपुर परियोजना शारदा नदी पर है चंपावत जनपद में। बगौली बांध, पाडुली बांध, मेलखेत बांध तीनों इंपॉर्टेंट बांध हैं, पिंडर नदी पर हैं चमोली जनपद में। दुनाव परियोजना पूर्वी नयार के ऊपर है पौड़ी गढ़वाल में। दुजाव परियोजना पश्चिमी नयार के ऊपर है पौड़ी गढ़वाल में। दोनों याद रखना, दुनाव पूर्वी के ऊपर है, दुजाव पश्चिमी के ऊपर है। करमौली परियोजना जाड़गंगा के ऊपर है उत्तरकाशी जनपद में, ठीक है। राजवक्ती परियोजना ये नंदाकिनी के ऊपर है चमोली जनपद में। बनाला परियोजना ये आपके नंदाकिनी के ऊपर है चमोली जनपद में। नेक्स्ट है मलारी झेलम परियोजना, ये आपके पश्चिमी धौलीगंगा के ऊपर है चमोली जनपद में। झालाकोट परियोजना ये धर्मगंगा नदी के ऊपर है टिहरी गढ़वाल में। लंगरांसू परियोजना ये आपकी अलगाड़ नदी के ऊपर बनी है टिहरी गढ़वाल में। तुमड़िया बांध परियोजना फीका नदी के ऊपर है उधम सिंह नगर में, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे आप स्टार का मार्क जरूर कर दें, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। हरिपुरा बांध जलाशय आपके बाकरा नदी के ऊपर है उधम सिंह नगर में। चुंगर चाल परियोजना पूर्वी धौलीगंगा के ऊपर है पिथौरागढ़ में। और छिरकिला बांध परियोजना ये भी पूर्वी धौलीगंगा पर है पिथौरागढ़ में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बांध हैं, हमने इनमें से कुछ बांधों को ऊपर देखा, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे थे जिनको हमने यहीं पर देखा, यहाँ से नीचे के सारे बांध, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इनको आपको ध्यान में रखना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा उत्तराखंड जी के topic wise MCQ सीरीज का आज हमने 22वां पार्ट यहाँ पे कवर किया। उत्तराखंड के जल विद्युत परियोजनाओं का पूरा टॉपिक हमने यहाँ पे कवर किया। मैंने पूरी कोशिश करी कि आधे घंटे में मैं आपको पूरा जो डाटा है, पूरी जो इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ पर मैं प्रोवाइड करवा सकूँ अतिरिक्त तथ्यों के साथ। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और साथ ही आपका स्कोर कितना रहा यहाँ पर वो भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you friends.